दादी जान अपने कमरे में थी और ईमान उनके साथ लेटी थी। वो कब से दादी जान से फरमाइश कर रही थी कि उसे कहानी सुनाए। दादी जान, मुझे कहानी सुना देना प्लीज। नहीं गुड़िया, अभी नौफिल और आलियान भैया को तो आने दो, वो आएंगे तो ही कहानी सुनाना शुरू करूंगी। दादी जान, ये क्या बात हुई? ऐसे फिर मजा नहीं आएगा ना। ओके। थोड़ी देर बाद नौफिल और आलियान कमरे में आ जाते हैं। दादी जान के साथ ही कंबल में लेट जाते हैं। दादी जान, आज आप हमें कौन सी कहानी सुनाएंगी? प्यारे बच्चों, आज मैं आपको जादू के दरख्त की कहानी सुनाऊंगी। वाह, जादू का दरख्त! आदिल बहुत अच्छा और मेहनती लड़का था। वो दूसरों की मदद करता था, लेकिन स्कूल नहीं जाता था क्योंकि उसके बाबा नहीं थे। और स्कूल टाइम में वो एक दरख्त के नीचे जूते पॉलिश करता था और शाम को लोगों के घर में दूध देने जाता था। सुबह जब वो जूते पॉलिश करने वाला बॉक्स लेकर दरख्त के नीचे बैठता तो उसके दिल में ख्याल आता था, काश वो भी स्कूल जा सकता। दूसरे बच्चों की तरह उसके पास अच्छे और खूबसूरत कपड़े होते, लोग उसको इज्जत से देखते और उसे सब प्यार करते। लेकिन वो तो जूते पॉलिश करने वाला था, कोई उसे प्यार क्यों करता भला। एक दिन सुबह वो दरख्त के पास अपना बॉक्स लगाकर बैठा हुआ था और एक आदमी के जूते पॉलिश कर रहा था कि एक बहुत ही बड़ी गाड़ी उसके पास रुकी। उसमें से एक बच्चा उतरा और उसके पास खड़े होकर बहुत गुस्से से बोला, ओए, मेरे जूते पॉलिश कर दे। जी मैं कर देता हूँ। जल्दी कर। बस इन साहब के जूते पॉलिश करके फिर तुम्हारे कर दूंगा। तुमने मुझे तुम कहा? हाँ, तुम मेरे ही हम उम्र हो, इसलिए मैंने तुम्हें तुम बोला। ये सुनकर वो लड़का गुस्से में आ गया और आदिल को मारने लगा और उसके जूते पॉलिश करने वाला बॉक्स तोड़ दिया। आदिल तो सदमे से कुछ बोल ही नहीं पाया। वो लड़का गाड़ी में बैठकर चला गया और आदिल वहीं बैठकर रोने लग गया। अल्लाह मियाँ, मैं अब क्या करूँगा? मैं अब कैसे काम करूँगा? मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? अचानक दरख्त से आवाज आई, आदिल, तुम क्यों रोते हो?
आदिल एकदम डर जाता है कि उसको कौन पुकार रहा है। दरख्त से फिर आवाज आई, तुम मत रो आदिल, तुम तो एक बहादुर बच्चे हो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। तो, तो, तुम तुम कौन हो? मैं जादू का दरख्त हूँ। आदिल दरख्त को देखता है तो उस पे मुख्तलिफ चीजें लगी होती हैं, कपड़े, फल, पैसे, खाने की बहुत ही मजे की चीजें। ये देखकर आदिल हैरान हो जाता है। दरख्त से फिर आवाज आती है, आदिल, ये सब तुम्हारे लिए हैं, तुम इन्हें ले जाओ और जब जरूरत हो दोबारा मेरे पास आ जाना, मैं जरूर तुम्हारी मदद करूंगा। नहीं, मैं ये सब नहीं लूंगा, मुझे ये नहीं चाहिए। मैं अपनी मेहनत से सब खरीद लूंगा और मुझे ये जादू की चीजें नहीं चाहिए। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। जिद मत करो और ये ले लो, मैं सिर्फ तुम्हारी मदद ही तो कर रहा हूँ। नहीं, मेरी अम्मी कहती हैं इंसान को अपनी मेहनत से कमाना चाहिए। अचानक दरख्त से एक सफेद परी निकलती है और आदिल के सामने खड़ी हो जाती है और आदिल को कहती है,
तुम बहुत प्यारे लड़के हो और बहुत मेहनती भी हो। मैं ही दरख्त पे ये चीजें लगाकर तुम्हारा इम्तिहान ले रही थी, तुम इसमें पास हो गए। मुझे बहुत खुशी है कि तुमने लालच नहीं किया।
सफेद परी उसे एक सेब देती है और कहती है कि इसे संभाल के रखना, उसे जब रगड़ो तो तुम्हारी जरूरत की चीज तुम्हारे सामने आ जाएगी और ये अब से हमेशा तुम्हारे पास रहेगा। मैं आपसे ये क्यों लूं?
ये तुम्हारा इनाम है क्योंकि तुमने जादू के दरख्त की बात नहीं मानी, बल्कि मेहनत से सब हासिल करना चाहते हो, इसलिए ये मेरी तरफ से तुम्हारा इनाम है।
तो प्यारे बच्चों, आदिल की मेहनत का फल उसे।